Alright friends, so today we are starting a very very important one and this is your Pareto analysis. Okay, और मैंने आपको जैसे प्रॉमिस किया था कि थ्योरी को कैसे आपको बाय हार्ट कराना है, राइट, कैसे आप याद रखोगे, उसके लिए ये मैंने छोटे छोटे पॉइंट्स आपके लिए बनाए हैं, राइट। ये एब्रीवेशन है, इनको अगर आप याद कर लोगे आपका पूरा चैप्टर हो जाएगा। और पेरिटो एनालिसिस के बारे में पहले अपन कर लेते हैं, बराबर है। पेरिटो एनालिसिस के बारे में पहले अपन बात कर लेते, ओके, कि what is the exactly this is Pareto analysis, right. Pareto was a name of Vilfredo Pareto, right. उन्होंने एक एनालिसिस किया था and what was this analysis? ये एनालिसिस क्या था कि भाई 80% of the wealth of Milan, Milan एक सिटी है अपने इटली का, इटली की एक सिटी थी मिलान। मिलान में उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया, एज ए इकोनॉमिस्ट थे ये विल्फ्रेडो पेरेटो, इन्होंने क्या ऑब्जर्व किया, इन्होंने ऑब्जर्व किया फ्रेंड्स कि 80% of the wealth, 80% of the wealth is hold या holding by 20% of the people, means 20% जो लोग हैं वो 80% वेल्थ को होल्ड करते हैं, बराबर है। और आप लोगों ने बोला कि सर जितने भी कॉन्सेप्ट हैं थ्योरी के, चाहे वो पेरिटो एनालिसिस है, चाहे वो ओवरऑल इफेक्टिवनेस ऑफ इक्विपमेंट है, या आपका बैलेंस स्कोर कार्ड है, काइजेन कॉस्टिंग है, लाइफ साइकिल कॉस्टिंग, जितने भी थ्योरेटिकल कंसेप्ट है आप उनको अपनी लैंग्वेज में हमको बताइए और हमको ये बताइए कि हम उन चीज़ों को कैसे याद रख सकते हैं, हमको याद कैसे रखना है, हम कैसे याद कर सकते हैं उनको। और ये जो आपका क्रैश कोर्स रिकॉर्ड हो रहा है मई 23 ऑनवर्ड्स के लिए, ये लेटेस्ट क्रैश कोर्स है और इसके अंदर पहला है आपका जो मेरा बेस मटेरियल, दूसरा आपका जो ICI module है उससे हम लोग जो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो ले रहे हैं, और तीसरा आपका जो केस स्टडी डाइजेस्ट है उसमें अगर मेरे को लगेगा कि कोई पर्टिकुलर कंसेप्ट आपको कवर करके देना है, वैसे तो मॉड्यूल और इसमें हो जाते, वो भी मैं आपको करके दे रहा हूँ। मेरी एक प्रोग्रेस बुक मैंने रेडी की है, एक प्रोग्रेस बुक मैंने बनाई है जिसमें पहले मैंने अपना DKC plus book लिया है, उसके बाद मैंने ICI का मॉड्यूल लिया है और उसके बाद मैंने आपका केस स्टडी डाइजेस्ट लिया है। तो प्लीज़ आप उसकी लिंक आप मेरे से फ्री में ले सकते हैं। मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं कि आपके पास लिंक का प्रिंट आउट होना चाहिए। अगर प्रिंट आउट रहेगा तो आपको पढ़ने में ज़्यादा मजा आएगा। अगर मैं स्क्रीन पर शेयर करूंगा ना अपने नोट्स वगैरह अगर मैं स्क्रीन पर शेयर करूंगा ना फ्रेंड्स, तो आपको इतना मजा नहीं आएगा। आपको अगर मजा लेना है तो आपको क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स, अगर आपको एक्चुअल में समझना है, चीज को एकदम अच्छे से समझना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको मेरे नोट्स का प्रिंट आउट ले लेना चाहिए, बराबर। सॉफ्ट कॉपी मैं आपको दे रहा हूँ, it's free of cost, soft copy of my notes, वो आप ले लीजिए और उसका प्रिंट आउट ले लीजिए। ये आपका जो क्रैश कोर्स रिकॉर्ड हो रहा है, ये आपका क्रैश कोर्स रिकॉर्ड हो रहा है फॉर May 23 onwards. तो आज अपन स्टार्ट करते हैं पेरिटो एनालिसिस। पेरिटो क्या, पहली बात Pareto, what is Pareto? Pareto is a name of a economist. उनका फुल नाम था विल्फ्रेडो पेरिटो, और उन्होंने एक एनालिसिस किया था कि भाई 20% ऑफ the wealth, उन्होंने एक ऑब्जर्वेशन किया था कि 20% जो लोग हैं उनके पास 80% ऑफ the wealth है। 80% अपने 20% लोगों के पास 80% ऑफ the wealth है। ये कहाँ का ऑब्जर्व किया उन्होंने? एक इटली में शहर था मिलान, मिलान में उन्होंने एक ऑब्जर्व किया। उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया कि 20% जो लोग हैं उनके पास 80% वेल्थ है। ऐसा तो भाई इंडिया में भी होता है, क्यों गलत बोल रहा हूँ? ऐसा तो इंडिया में भी होता है, 20% जो लोग हैं उनके पास 80% वेल्थ है। ऐसा तो आपका प्रैक्टिकल लाइफ में भी होता है। आपको जो आपके 20% रिलेटिव है वो आपको 80% प्रॉब्लम देते हैं। आपके पास जो 20% चैप्टर है वो 80% टाइम एग्जाम में आएंगे ही आएंगे, स्टैंडर्ड है, मार्जिनल है, वो आएंगे ही आएंगे। 20% जो आपकी प्रॉब्लम है, 20% जो आपकी प्रॉब्लम है वो 80% लोग आपको देते हैं करके। सही है, सुनो, 20% जो कपड़े हैं वो आप 80% टाइम पहनते हैं। 20% एक्सरसाइज से आपकी 80% प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है करके। तो ये 20-80 का जो रूल है ये किसने सबसे पहले विल्फ्रेडो पेरिटो ने एनालाइज किया था, और उससे एनालिसिस करने से इनके क्या फायदा हुआ था। उन्होंने देखा कि यार 80% जो वेल्थ है वो 20% लोगों के पास है, तो why not introduce wealth tax. अगर हम लोग वेल्थ टैक्स इंट्रोड्यूस करेंगे तो 80% वेल्थ पर टैक्स लगेगा और खाली 20% पे करेंगे लोग। It means 80% लोग खुश हो जाएंगे, हमको उनसे वोट भी मिलेंगे और 20% लोगों से हमको 80% वेल्थ टैक्स भी कलेक्ट हो जाएगा। हमारा 80% जो वेल्थ टैक्स है वो भी हमारा कलेक्ट हो जाएगा। सही है सोनू friends, that was a rule of your 80-20। So ये 80-20 का, अब what is the application of this rule 80-20, मैं आपको पूरा डिटेल में समझाता हूं। पीसी सेट आप कैसे याद रखोगे इसको? पीसी सेट, PC सेक। ये मैंने आपको नोट्स भी बना के दिए हैं, ये नोट्स का अगर आप प्रिंट आउट ले लोगे ना तो आपको मजा आ जाएगा। इसके बाद मैं आपको आईसीआई का मॉड्यूल, उसके बाद केस स्टडी डाइजेस्ट, उसके क्वेश्चंस भी आपको सब करके दे दूंगा। तो पेरिटो एनालिसिस, पेरिटो एनालिसिस में पहला है आपका P P P P P means your pricing of product. मेरे साथ याद रखिए आप, पीसी सेक, आपको क्या याद रखना है एप्लीकेशन में? PC sec, C means customer profitability, SEC means stock control, A means activity based costing और क्यू मींस क्वालिटी कंट्रोल। ये पांच इसकी क्या है, एप्लीकेशन ऑफ पेरिटो एनालिसिस। मैं आपको पूरा थ्योरी डिटेल में कराता हूं, लेकिन आपको याद क्या रखना है, पीसी सेक। याद हुआ? याद हुआ? स्टॉप करके ओके, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए PC sec, P means pricing of the product, C means customer profitability, S means stock control, A means application in ABC costing, Q means quality control. हो गया आपका। और उसका जो सेकंड पार्ट है, उसका जो सेकंड पार्ट है उसमें अपन क्वेश्चंस कवर कर लेंगे। उसका जो सेकंड पार्ट है उसमें अपन क्या कर लेंगे, उसमें अपन क्वेश्चंस कवर कर लेंगे फ्रेंड्स। आपका जो सेकंड पार्ट है उसमें अपन क्या कर लेंगे, उसमें अपन सेकंड पार्ट में क्वेश्चन कवर कर लेंगे। आईसीआई मॉड्यूल के क्वेश्चन भी कवर कर लेंगे, केस स्टडी डाइजेस्ट के। और अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं आपके पास भी कोई अच्छा क्वेश्चन है, आप मुझे भेजिए, मैं वो भी कवर कर दूंगा करके। लेकिन बेसिक समझने के लिए आपको क्या याद रखना है, पीसी सेक। तो सबसे पहला पेरिटो। पेरिटो कौन? Vilfredo Pareto was a Italian economist, right. उन्होंने मिलान शहर, इटली का एक मिलान शहर है, उन्होंने उसमें क्या देखा कि 80% of the wealth is having by 20% of people. और ऐसा नहीं है 70-30 भी हो सकता है, बट एक एग्जैक्ट समझने के लिए। अब उसका जो एप्लीकेशन है ना, उसको मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाता हूँ, और उसमें मैं आपको आपके नेशनल एग्जाम्पल, इंटरनेशनल एग्जाम्पल्स देके जो आपको जो आदत पड़ी हुई है डीकेसी फॉर्मेट में पढ़ने की, वो मैं आपको अच्छे से कराता हूँ। सही आसान हो फ्रेंड्स। और आप मुझे बताइए, क्योंकि थ्योरी में आपको कैसा लग रहा है, राइट, और मुझे स्लो जाना चाहिए, फास्ट जाना चाहिए, या आपको ऐसा लगता है कि और कोई थ्योरी है वो मुझे कवर करना चाहिए, वो मैं सब कर दूंगा कर। ओके, तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप ले लीजिए मेरा, ये मैंने आपके लिए नोट्स बनाए, तो प्लीज़ नोट्स का आप या तो सॉफ्ट कॉपी ले लीजिए, नहीं तो हार्ड कॉपी लेके आप पढ़ोगे तो ज़्यादा फर्क पड़ेगा फ्रेंड। खाली स्क्रीन पे पढ़ाने से क्या होता है कि आपका ये लाइक फॉर्मेलिटी पूरा हो जाएगा, लेकिन आपको याद रखने के लिए कुछ अंडरलाइन करना है उसके लिए तो आपको ये होना जरूरी है। Are you getting my point और not friends?
आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ओके, तो अब आप आ जाइए पेज नंबर 4.11 से अपन स्टार्ट करते हैं, पेज नंबर 4.11 से। ओके, मैं पहले थ्योरी के नोट्स आपको बता देता हूं। पेरेटो एनालिसिस क्या है, what is the Pareto analysis? ये आपका Pareto analysis. Pareto analysis is a rule that recommends focus on the most important aspect of the decision making in order to simplify the process of decision making. It is based on 80-20 rule that was a phenomenon first observed by Vilfredo Pareto in 19th century Italian economist. Italian economist ने 19th century में एक इटली के अंदर ये आपने वो किया था। He noticed that 80% of the wealth of Milan was owned by 20% of its citizen. 80% जो wealth है वो किसके पास है? 20%. The phenomena or some kind of approximation or it says 70-30 etc. can be observed in many different business situations. The management can use it in a number of different circumstances to direct management attention to the key control mechanism or planning aspect. It helps to clearly establish top priorities and identify both profitable and unprofitable target. आपकी लाइफ में चाहे कॉस्टिंग में या तो आपको लॉस होगा या आपको प्रॉफिट होगा। हर डिसीजन में या तो आपको लॉस है या आपको प्रॉफिट है, या तो आपकी इनकम होगी या आपका एक्सपेंस होगा। तो लास्ट लाइन क्या बोल रहा है? It helps to clearly establish top priorities and to identify both profitable and unprofitable targets. मैंने आपको क्या बताया, 20% जो आपके रिलेटिव हैं वो लाइफ में आपको 80% प्रॉब्लम देते होंगे। आप कभी कभी भी करके देख लेना इसको, वेरीफाई करके, और मुझे कमेंट करके बताना, मुझे WhatsApp करके बताना कि मैं सही बोल रहा हूँ। 20% आपके जो फ्रेंड है वो आपको 80% टाइम आपकी हेल्प करते होंगे। 80% आपकी बीमारी है वो आपके 20% ऑफ एक्सरसाइज से सही हो जाएगी। बाबा रामदेव का फॉलो करो तो 20% एक्सरसाइज से आपकी 80% जो बीमारियां हैं वो आपकी खत्म। 20% जो कपड़े हैं वो आप 80% टाइम्स पहनते होंगे करके। 20% जो चैप्टर्स हैं वो 80% एग्जाम में आते होंगे। तो that is the rule of this. एक आपको ये बता देना है, विल्फ्रेडो पेरिटो 20-80 का रूल इटालियन हो गया। उसके बाद ये एप्लीकेशन पीसी सेक याद रखना है, 10 मार्क्स आपके पॉकेट में।
सेकंड आता है कि अगर न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ गया तो कैसे करना, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। न्यूमेरिकल आईसीआई मॉड्यूल में जो सबसे जो बेस्ट एक क्वेश्चन दे रखा है वो भी मैं आपको करा देता हूँ। उसके अलावा अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन करना है तो वो भी मैं आपको करा देता हूँ। सही है सुनो। Now usefulness of Pareto analysis, it provides a mechanism to control and direct effort by fact, not by emotions. It helps to clearly establish top priorities and to identify both profitable and unprofitable targets. Pareto analysis is useful to prioritize problem, goal and objective, to identify root causes, select and define key quality improvement program, select key customer relation and service program, select key employee relationship improvement program, select and define key performance improvement program, allocate physical, financial and human resources. Application of Pareto analysis, जो अब आपको मैं बता रहा हूं, this is a application. Pareto analysis may be applicable in the presentation of performance indicators data. Performance indicators आपको कहां पे आएगा? बैलेंस स्कोर कार्ड, याद है? परफॉर्मेंस इंडिकेटर आपको कहां आएगा? Balance score card. Balance score card के भी चार आपके जो पर्सपेक्टिव है, I love customer and finance, हो गया आपका बैलेंस स्कोर कार्ड। एक आपको मैं थ्योरी सिखा दूंगा और एक आपको मैं ये सिखा दूंगा कि बैलेंस स्कोर कार्ड कैसे बनता है। लेकिन थ्योरी के 10 मार्क आउट ऑफ 10 आप अगर आप ये याद रखते हैं, I love customer and finance, आपका काम हो जाएगा। I love customer and I internal control, love learning and growth of employees, customer, customer satisfaction and finance means finance, financial perspective. ये चार पर्सपेक्टिव अगर आपने याद रख लिए, इनके की परफॉर्मेंस KPI ले लेंगे अपन और बनाना आपको सिखा दूंगा कि ये कैसे बनते हैं करके ना, आपका काम हो जाएगा। But right now Pareto analysis may be applicable in the presentation of performance indicators data through selection of representative process characteristics that truly determine or directly or indirectly influence or confirm the desired quality performance result on outcome. The Pareto analysis is generally applicable to the following business situation. अब जरा आप ये ध्यान रखिए, ये अगर आपने 5 याद रख लिए, ये मेरे पास आपके पास है, ये मैंने आपको चार्ट बना के दिया है। पीसी सेट कहाँ कहाँ पे रहेगा? The Pareto analysis is generally applicable to the following business situation. P for आपका हो जाएगा pricing of product, C for customer profitability, S for stock control, application of activity based costing and this is your quality control. ये सब मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। उसके बाद इससे रिलेटेड जो भी अपना क्वेश्चन रहेगा, ओके, एक पहले मैं आपको अपना DKC plus book का करा देता हूँ, उसके बाद आप ICI module का क्वेश्चन कर लेना, आपका काम हो जाएगा। ओके, अब आप आ जाइए सबसे पहले friends pricing of the product. इसका एप्लीकेशन क्या रहेगा? पहला एप्लीकेशन है प्राइसिंग ऑफ प्रोडक्ट। इसका पहला एप्लीकेशन क्या है? इसका पहला एप्लीकेशन है प्राइसिंग ऑफ प्रोडक्ट। इसका पहला एप्लीकेशन है, प्राइसिंग ऑफ प्रोडक्ट। तो दोनों तरह से मैं आपको एग्जाम्पल दे देता हूं। आपका रूल क्या है? 80 and 20। पहले मैं आपको इंटरनेशनल एग्जाम्पल देता हूं। एप्पल नाम सुना है आपने? अब एप्पल के कितने तरह के प्रोडक्ट हैं? एक एप्पल की आती है वॉच, एक एप्पल का आता है मोबाइल फोन, एक एप्पल का आता है लैपटॉप। सही है, सुनो, एक एप्पल की वॉच आती है, एक एप्पल का मोबाइल आता है, एक लैपटॉप आता है, राइट। एक एप्पल का आपका ये एप्पल के बराबर छोटे छोटे इंस्ट्रूमेंट्स भी आपके आते हैं। वॉच है आपका, एक मोबाइल फ़ोन है, लैपटॉप है आपका, मैग है, राइट, सही है सुनो, डेस्कटॉप आपका आता है। 5 प्रोडक्ट हो गए, 1 1 1 1 1, सही है सुनो। अगर अपन ये 5 हो गए, इसका प्रोबेबिलिटी देखें तो 5, 1/5, 1/5, 1/5, 1/5, 1/5। मैं आपको इंटरनेशनल एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ। इसका मतलब प्रोबेबिलिटी क्या हो गया? 0.2 0.2 0.2 0.2 0.2 0.2 मिला के आपका हो गया this is 0.1।
ये आपका हो गया 1। अब अगर आप देखेंगे तो आपने देखा होगा कि एप्पल का जो मोबाइल फ़ोन है उसका सेल्स 60% है, वॉच है उसका सेल्स 20% है, इसका 5% सेल है, इसका 5% है और इसका 10% है। इसका मतलब आपके दो प्रोडक्ट हैं, ये दो प्रोडक्ट हैं, वो आपको कितना दे रहे हैं, 80% ऑफ the sales आपको दे रहे हैं। तो एप्लीकेशन क्या बोलना चाहता है कि भाई टॉप का जो मैनेजमेंट है, जो टॉप मैनेजमेंट है उसको ये 80% पे ध्यान देना चाहिए। 80% रेवेन्यू खाली दो प्रोडक्ट से आ रहा है, तो ये तीन प्रोडक्ट के लिए उनको छोटे लाइक छोटे मैनेजमेंट को या लोअर मैनेजमेंट को बोलना चाहिए भाई आप इसका जो प्राइसिंग ऑफ the product है, क्योंकि 80% जो आपका total revenue, this is an international example, 80% जो आपका रेवेन्यू है, 80% आपको कहां से मिल रहा है, 40% से। तो ऐसा रूल नहीं है, ये 40-80 भी अपन कर सकते हैं करके। तो अगर टॉप का मैनेजमेंट है वो अगर दो प्रोडक्ट पे ध्यान देगा, जो टॉप का मैनेजमेंट है अगर वो खाली दो प्रोडक्ट पे ध्यान देगा, आपका काम हो जाएगा। ये कहना चाह रहा है कि भाई टॉप मैनेजमेंट है उसको ये I watch और आई एप्पल मोबाइल ये दो पे ही ध्यान रखना चाहिए, बाकी के जो लैपटॉप, डेस्कटॉप और या जो भी है उनको अदर जो छोटा मैनेजमेंट है, तो आप अच्छा काम कर सकते हैं। अगर सपोज आप डीकेसी का देखो, हमारे पास तीन, हम जो अपनी क्लासेज चलाते हैं वो कहाँ से चलाते हैं, ये पांच प्रोडक्ट, एक आपका कॉस्टिंग, एक आपका एफएम, एक डीटी, एक आईडीटी और एक सपोज से अकाउंट्स। ओके, पांच प्रोडक्ट हो गए, 1 1 1 1 1, it means 5। अगर आप प्रोबेबिलिटी निकालोगे, divided by 0.2 divided by 5, 0.2 divided by 5, 0.2 divided by 5, 0.2 divided by 5। अब DKC is very famous for costing. DKC जो रजिस्टर्ड है उसका नाम है, वो नाम किस में है, उसका जो नाम है वो है कॉस्टिंग में, लेकिन उसके साथ साथ एफएम भी चल जाता है। अब मेरा टोटल जो रेवेन्यू है, अगर मेरा जो टोटल 100% रेवेन्यू है उसका 60% यहाँ से आता है, 20% यहाँ से आता है, 5% यहाँ से आता है, 5% यहाँ से आता है और 10% यहाँ से आता है। इसका मतलब जब मैं अपना प्राइसिंग ऑफ the product करूंगा, क्योंकि DKC is known, DANI KI costing is known for costing only. Friends, मुझे बहुत खुशी होती है कि मैंने डीकेसी को रजिस्टर करा लिया, बड़ी मुश्किलें आई थी इसको रजिस्टर कराने में, but I am very happy to announce that और I am very happy to share with you कि I have got the registered mark of DKC, right.
डीकेसी का रजिस्टर्ड मार्क आपको लोगों में भी दिख रहा है करके कि डीकेसी रजिस्टर्ड हो गया है। Are you getting? मुझे बचपन से ही ऐसा लगता था कि यार क्यों ऐसे फॉरेनर लोगों के नाम पे ही सब डेफिनेशन रहती है, Professor Adam Smith, Black and Scholes, right? हमारे नाम पे क्यों कभी कोई डेफिनेशन नहीं है? इंडियन लोग क्या इतने भी होशियार नहीं है कि अपने नाम पे एक डेफिनेशन बनवा सकें? तो मैं बचपन से ही सोचता था कि यार मैं सीए बनूंगा और सीए का प्रोफेसर बनूंगा। I am very happy to announce that I am the first CA of my village. आप कभी गोकुल मथुरा जाइए घूमने तो गोकुल का सबसे पहला सीए मैं हूँ, सबसे पहला गोकुल का जो सीए हूँ वो मैं हूँ करके ना। मैंने सबसे पहले वहाँ चार्टर्ड अकाउंटेंसी का एग्जाम पास किया था। तो मुझे ऐसा लगता था कि यार ये फॉरेनर लोग क्यों, तो मैंने उसी टाइम सोच लिया था कि ये लोग तो ये करते हैं, मैं तो अब पूरा अपने नाम पे सब्जेक्ट करूंगा करके। You know if you Google DANI ki costing तो लोगों को लगता है कि यार ये कॉस्टिंग सब्जेक्ट है वो दानी सर ने बनाया, हालांकि ऐसा नहीं है, बट लोगों को ऐसा लगता है। तो मुझे मालूम है कि 60% मेरा कहाँ से आता है कलेक्शन, 60% मेरा कलेक्शन आता है प्रोडक्ट, किससे? कॉस्टिंग से। 20% मेरा कलेक्शन कहाँ से आता है? एफएम से। ये दोनों सब्जेक्ट मेरे हैं, बाकी के तीन सब्जेक्ट हैं उनसे मिला के ये मतलब 60% जो प्रोडक्ट है उनसे खाली 20% कलेक्शन है। तो इसका प्राइसिंग मैं छोड़ सकता हूँ, लोअर प्रोफेसर को बोलूंगा यार आप डिसाइड कर लो क्या करना है, लेकिन ये दोनों प्रोडक्ट का अगर मुझे प्राइसिंग करना है तो मुझे बहुत ध्यान देना पड़ेगा। तो पहला जो पीसी सेक है उसमें एप्लीकेशन में आपको क्या बताया फ्रेंड, आप देखिए पेज नंबर 4.12 पे आप आ जाइए, pricing of the product. In case of the firm dealing with the multi products, ये हमारे पास क्या हो गए, मल्टी प्रोडक्ट्स हो गए। In the case of firm dealing with multi products, it would not be possible for it to analyze cost profit price volume relationship for all of them. हम पूरे पर ध्यान नहीं दे सकते। In practice, in case of such firm, approximately 20% of the products may account for about 80% of the total sales revenue. Pareto analysis used for analyzing the firm estimated sales revenue from the various products, and it might indicate that approximately 80% of the its total sales revenue is earned from the about 20% of its product. Such analysis help the top management to delegate the pricing decision for approximately 80% of its product to the lower level of management. ये तीन प्रोडक्ट के लिए मैं अपने जो मेरे जूनियर्स हैं उनको बोलूंगा भाई आप डिसाइड कर लो, लेकिन ये दो प्रोडक्ट हैं वो मुझे ध्यान रखने हैं। इंटरनेशनल एग्जाम्पल में वॉच का प्राइसिंग है या मोबाइल का प्राइसिंग है, वो टॉप मैनेजमेंट को ध्यान रखना है। 20% जो बचेगा वो लोअर मैनेजमेंट आपका ले सकता है।
Such analysis helps the top management to delegate the pricing decision for approximately 80% of its product to the lower level of management. यहाँ पे मेरा 60 आ रहा है, वो 80 भी हो सकता है। 10, freeing themselves to concentrate on the pricing decision for the product approximately 20% which are essential for the company survival. अगर मुझे DKC को चलाना है तो ये दो प्रोडक्ट पे मुझे बहुत ध्यान देना पड़ेगा। 10, a firm can adopt more sophisticated pricing method for small proportion of product that jointly accounts for approximately 80% of the total sales revenue. For the remaining 80% of the product which account 20% of the sales revenue of the firm may be cost based pricing method. इसमें मैं ये भी कर सकता हूँ, चलो कॉस्ट टू कॉस्ट पे मैं दे दूँ, लोअर मेरे जो प्रोफेसर हैं, मेरे जूनियर प्रोफेसर हैं, उनको मैं बोल दूँ भाई आप लोग चलाओ, आप लोग देखो, लेकिन ये दो पे मेरे को ध्यान देना पड़ेगा। तो सबसे पहला मैंने आपको क्या लिखा था, पीसी सेक। पीसी सेक में सबसे पहला आपका पी कवर हो गया, and this is what your pricing of the product. P cover हो गया और पी मतलब आपका क्या हो गया, प्राइसिंग ऑफ the product. आपका पी कवर हो गया और पी का मतलब क्या हो गया आपका प्राइसिंग। दूसरा आपका आता है पीसी सेक। पांच आपको याद रखें पीसी सेक। जैसे ही इसमें बैलेंस स्कोर कार्ड में आपको याद रखना है I love customer and finance, I internal control, ये फोर पर्सपेक्टिव है आपके बैलेंस स्कोर कार्ड के। I love customer and finance, I internal control, love learning and growth of an employee, customer, customer satisfaction, finance, financial. अगर आप ये तीन पे ध्यान दोगे आपका फाइनेंस हो जाएगा। अब आप आ जाइए फ्रेंड्स सेकंड, कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी। कभी कभी क्या होता है कि प्रोडक्ट पे नहीं, आपको कस्टमर पे ध्यान देना पड़ता है। ये सब करते, ये कोई फॉरेनर लोग कोई बहुत महान नहीं। सी बेसिकली आपको ये समझना है, आपको एक डिफरेंस ये समझना पड़ेगा, what is the difference between foreigners and Indians. Indian आदमी को अगर कोई भी आर्ट आता है तो वो छुपाता है, वो बताएगा। कोई भी बिजनेसमैन है वो अपने बिजनेस की जो टैक्टिक्स है, राइट, जो जितने भी बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं वो इंडिया में क्या है, उनको डर लगता है, अरे मैंने बता दिया तो, मैंने इसके ऊपर बुक लिख दिया तो इसने शुरू कर दिया तो क्या होगा करके। फॉरेन में क्या है कि जो भी इनका एक्सपीरियंस है वो ये बुक बना के लोगों को बताते हैं, वही आपके क्या हो जाते हैं, मॉडल्स हो जाते हैं, वही आपके क्या हो जाते हैं, मॉडल्स हो जाते हैं। इंडिया में आदमी को डर लगता है, अरे यार मैंने कहीं इसको बता दिया इसने और कॉपी, ऐसा कुछ भी नहीं। कई लोग मेरे से ऐसा पूछते हैं, सर आप इतने सारे वीडियोज, आप इतनी सारी बुक्स, आप इतने सारे नोट्स उस पर डाल देते हो, लाइक नेट पर डाल देते हो, तो आपको डर नहीं लगता? देखो आपको एक एग्जाम्पल समझना है, जो मधुमक्खी होती है बी, राइट, मधुमक्खी होती है, बराबर। उससे एक बार किसी ने पूछा, कि आप इतना अच्छा मेहनत करके और ये हनी आप कलेक्ट करती हो और लोग उसको ले जाते हैं करके, तो आपको दुख नहीं होता? तो उसने बोला मुझे दुख होता है, राइट, ऐसा नहीं कि नहीं होता है, लेकिन वो मेरा हनी ले सकते हैं, लेकिन मैं कैसे हनी बनाती हूँ वो आर्ट नहीं चुरा सकता। DANI KI COSTING में जब दानी सर खड़े होकर बोलेंगे किसी पॉइंट पे, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, तो PC set आपको क्या याद रखना है, 5 application PC set, PCC, P for pricing of product. अब सेकंड आपका आ जाता है C, PCC, this is your C, C, और इसको हम बोलते हैं customer profitability analysis, customer profitability analysis. पहला मैंने आपको सी से आपको याद रखना है PC set. ये 5 एप्लीकेशन है आपके मॉड्यूल से मैंने ली हुई है और आप जरा बराबर से ध्यान दें, कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी एनालिसिस। अब इंस्टेड ऑफ प्रोडक्ट अपन क्या ले सकते हैं, कस्टमर। अभी डीकेसी का एक एग्जाम्पल आपको मैं देता हूँ, डीकेसी का एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। अब आप देखिए, जैसे फिर मैं आपको इंटरनेशनल एग्जाम्पल पे लेके जाता हूँ। डीकेसी, मेरे पास कौन कौन से कस्टमर हैं, किस किस टाइप के मेरे पास कस्टमर हैं। पहला कस्टमर है, हम लोग होम ट्यूशन देते हैं। सपोज अंबानी की फैमिली के बच्चों को अगर सीए करना है, वो थोड़ी ना हमारी क्लास में पढ़ने के लिए आएगा। वो लोग बोलते हैं भाई आपका जो भी बैच का पैसा है वो आप हमसे ले लेना, लेकिन आप हमारे यहाँ घर पे आइए और आप हमको घर पे आके पढ़ाइए। तो हम लोग घर पे जाके जो बहुत पैसे वाले लोग हैं उनको घर पे जाके पढ़ाते। कभी कभी बच्चे बोलते हैं हमने क्लास कर लिया है, हमारे जो डाउट सॉल्विंग है उनके लिए आप आ जाइए। तो we charge on hourly basis, right, but it's very costly करके ना। कभी कभी बच्चे बोलते हैं कि सर हमको एक पर्टिकुलर चैप्टर नहीं आता है, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग नहीं आता या पेरेटो एनालिसिस नहीं आता, आता है हमारे सर ने तो ऐसे ऐसे जस्ट पढ़ा दिया, हमें याद ही नहीं कि कैसे लिखने का, पीसी सेक वाला जो आपका पॉइंट है वो हमें याद नहीं, तो हम उनको जाके होम ट्यूशन देते हैं। फिर हमारा क्या रहता है, सपोज group tuition, and group tuition means business class batches. This is business class batches रहते हैं। तीसरा हमारा जैसे जो बड़ी बड़ी क्लासेज रहते हैं ना, उसमें डीकेसी की क्लासेस भी रहती हैं। चौथा हमको लाइक हमारे वीडियो लेक्चर्स भी बिकते हैं, डीकेसी वीडियो लेक्चर्स। फिर हमारे स्टूडेंट ऐसे भी रहते हैं जो सेल्फ स्टडी करते हैं, this is your self study. अब कितने तरह के कस्टमर हो गए, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, टोटल 5 कस्टमर हो गए अपने पास। अपन ने देखा divide by 5 0.2 divide by 5 0.2 divide by 5 0.2 divide by 5 0.2 and divide by 5 0.2। अब आप देखेंगे कि अगर आप देखेंगे तो मेरा 80% जो कलेक्शन है वो मेरा या तो बिजनेस क्लास बैचेस से होता है। What do mean by business class batches? इसमें 20 स्टूडेंट्स को हम मैक्सिमम लेते हैं, लेकिन फीस थोड़ा हाई रहता है। करें होम ट्यूशन जो अंबानी फैमिलीज हैं, लाइक you know जो टॉप ग्रेड फैमिली है, मुंबई के जो टॉप 200 फैमिलीज हैं वो हमसे ट्यूशन्स लेती हैं, और वो ट्यूशन हम हर तरह का प्रोवाइड करते हैं आपको, 11, 12th, FY BCom, SY BCom, TY BCom, MCom, CA, CS, मतलब और डाउट सॉल्विंग, फुल पोर्शन, सब जो भी उनको चाहिए। तो 80, इसका मतलब 40% मेरा प्रोडक्ट है वो मुझे 80% कलेक्शन देता है। 60% मेरा यहाँ से कलेक्ट होता है, 20% मेरा यहाँ से कलेक्ट होता है, 10 मेरा यहाँ से होता है, 10 मेरा यहाँ से होता है, और ये वाला मेरा जीरो कलेक्शन है। तो अभी मैंने स्टूडेंट को दे रखा है, बहुत सारे स्टूडेंट्स एकलव्य जैसे रहते हैं, उनको ना वीडियो चाहिए, ना बिजनेस क्लास चाहिए, ना उनको होम ट्यूशन चाहिए, ना उनको ग्रुप ट्यूशन चाहिए, उनको क्या आपके नोट्स चाहिए और वो खुद ही पढ़ लेते हैं। और कुछ वीडियोज़ वगैरह जो लाइक बहुत सारे प्रोफेसर्स ने डाले हुए हैं, बहुत अच्छे अच्छे तरीके से डाले हुए हैं, वो उसमें देख लेते हैं। Are you following or not friends? तो अब यहाँ पे मुझे 60% जो मेरा कलेक्शन, 20% मेरा ये मिलके 80% मेरा कलेक्शन कहाँ से हो रहा है, खाली दो प्रोडक्ट से। तो ये दो जन को होम ट्यूशन के लिए जो टॉप ग्रेड फैमिली, जो टॉप 200 फैमिली है वो मुझे कॉल करती हैं, या बिजनेस क्लास, इन दोनों को अगर मैं ध्यान रखूं, बाकी तीन को मैं अपने स्टाफ को बोल दूँ you please take care, भाई क्या है, हम जाएंगे पढ़ाएंगे निकल जाएंगे दिस, या सपोज वीडियो लेक्चर से ले लेगा, कोई डाउट होगा तो पूछ लेगा, या अपने आप एकलव्य बन के पढ़ लेगा। इन ये रेम्यूनरेटिव नहीं है, ये रेम्यूनरेटिव नहीं है और ये हाईली रेम्यूनरेटिव है। अगर मैं इनको ध्यान रखूँ तो मेरा बिजनेस खूब चलेगा।
अब जियो है, जियो एक बहुत बड़ा कस्टमर है, बहुत सारे मोबाइल फ़ोन लेता है कंपनी से, और बाकी के सब छोटे छोटे हैं। तो जो मेन कंपनी है जो जियो के लिए मोबाइल बनाती है, अगर वो जियो के साथ अच्छा रिलेशन रखेगी तो उसका काम चलेगा। तो ये प्रोडक्ट की जगह हम क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट की जगह हम कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी भी कर सकते हैं। प्रोडक्ट की जगह हम लोग क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट की जगह हम लोग कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी भी कर सकते हैं। प्रोडक्ट की जगह हम लोग क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट की जगह हम लोग कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी भी कर सकते हैं कस्टमर के अनुसार। ठीक है, तो आप जरा देखिए, this is your 4.12। Instead of analyzing the products, instead of analyzing products, अभी अपन पहले अपन ने क्या किया था, PC set, तो P for product, product. Instead of analyzing the product, customer can be analyzed for their relative profitability to the organization, to the organization. Again, it is often that approximately 20% of the customer generate 80% of the profit. यहाँ से हमें 20% means 20 बोल लो 40 बोल लो, ये दो कस्टमर हैं वो मुझे 80% मेरा रेवेन्यू दे रहे हैं, 80% of the profit. There will always be some customer who are less profitable than other, just as some product are less profitable than others. Some customer, ये मेरे कस्टमर हैं, मेरे को कुछ भी प्रॉफिट नहीं दे रहे, मैं इनको बोलूंगा स्टाफ को you please handle, video आप सेल कर दो, और दूसरी जगह जाऊंगा उसका बैच ले लिया, कोई क्लासेस चल रही है, वो बोला हमारे पास 100 बच्चे हैं उनको आप आके लेक्चर ले लीजिए, आया पढ़ाया चला गया, मेरा बात खत्म कर दी। Such an analysis is useful tool for evaluation of portfolio of the customer profile and decision making such as whether to continue surviving a same customer group. What is the extent promotion expense to be incurred? Means इन दोनों पे आपको ध्यान रखना है, और बाकी का जो 20% है, बाकी का जो 20% है वो बाकी का जो 20% यहाँ से मेरे को कलेक्ट होगा, लेकिन मेरा कस्टमर कितना है 60%, लोअर स्टाफ को मैं बोल दूंगा दिस. अब आप आ जाइए, suppose you take PC set, P हो गया, सी हो गया, ओके। अब आ जाइए S, PC set, S means your stock control, S means your customer profitability and S for means your stock control, analysis of stock control, stock control, <clears throat> analysis of stock control.
अब देखो, आप एकदम छोटा देखो, ये जो फॉरेनर लोग जितने भी रहते हैं ना friends, they are not great. जितने भी फॉरेनर लोग रहते हैं, जितने भी फॉरेनर लोग हैं, मैं आपको केस स्टडी के टाइम पे बताऊंगा, जितने भी फॉरेनर लोग हैं ये कोई बहुत महान नहीं है, लेकिन ये चीज़ों को जो ऑब्जर्व करते हैं उनको एक मॉडल के रूप में लिख देते हैं, पब्लिसाइज करते हैं और उसको ट्रेडमार्क करा लेते हैं, फिर उनकी चल जाती है करके। ईवीए का नहीं है आपका, economic value added, economic value added में भी तो ऐसे ही हो ना। Can apply in your company, in your business. Stock control. अब देखो घर पे अपने क्या क्या रहता है, घर पे अपने पास रहती है शुगर, बराबर है, मम्मी के पास शुगर। प्रोडक्ट हो गए 1 2 3 4 5, 5 हो गए। अब इनका निकाला प्रोपोर्शन, 1/5, 0.2, 1/5, 0.2, 1/5, 0.2, 1/5, 0.2, 1/5, 0.2। ठीक है। अब आप मुझे बताइए कि मम्मा किस तरह से मैनेज करती है। आप मुझे बताइए विल्फ्रेडो परेटो कौन सा ऐसा महान बात बोल रहा है, ये तो हमारी मम्मा को भी आता है। मम्मा क्या गोल्ड को घर में ऐसे ही खुला पटक देती है और शुगर को लॉकर में रखती है क्या? आप मुझे बताओ, मम्मा जब घर का मैनेजमेंट करती है तो गोल्ड को तो ऐसे ही पटक देती है, राइट, और शुगर को अंदर नहीं। उसको मालूम है कि this is very heavy investment, मेरा जो टोटल इन्वेस्टमेंट है उसका 90% इसमें है, 5% मेरा इसमें है, बराबर, और बाकी का 2% इसमें है, 2% इसमें है और 1% इसमें है। इसका मतलब 95% मेरा दो प्रोडक्ट के अंदर इन्वेस्टमेंट है। इनको वो लॉकर में रखती है, इनको वो लॉकर में रखती है और बाकी तीन को वो ऐसी पटक जाती है रसोई में करके। है तो प्रोडक्ट है ना, लेकिन प्रोडक्ट का जो वैल्यू है, प्रोडक्ट का जो वैल्यू है वो 95% किसमें है? खाली दो प्रोडक्ट में। क्या कहना चाह रही है मोम कि भैया इनको तो लॉकर में रख, मेरी वाइफ को बोलती है इनको लॉकर में रख और इनको बाहर पटक दे। क्यों? क्योंकि इनके अंदर इन्वेस्टमेंट बहुत है आपका।
क्योंकि इनके अंदर आपका सिल्वर और गोल्ड के अंदर आपका बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है। सिल्वर एंड गोल्ड के अंदर आपका बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है। सिल्वर एंड गोल्ड में आपका इन्वेस्टमेंट हाई है। इसका मतलब जब आप स्टॉक कंट्रोल कर रहे हो, सेम कंपनी के पास 5 है, बराबर 5 प्रोडक्ट है, लेकिन 5 में सपोज कोई डायमंड वाला है तो डायमंड वाले के पास डायमंड is very costly, तो डायमंड पे आपको कंट्रोल ज़्यादा रखना चाहिए। बाकी 4 को आप छोड़ दोगे, 80% को छोड़ो क्योंकि उसमें ओनली 20% इन्वेस्टमेंट है, लेकिन 20% of the product are having 80% investment, right? उस पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो क्या बोल रहा है, another application of Pareto analysis is in stock control where it may be found that only a few of the goods in stock make up most of the value. ये दो है, ध्यान रखिए, यही चीज आप कंपनी में अप्लाई करिए। अगर आप यही चीज कंपनी में अप्लाई करेंगे तो आपका काम हो जाएगा। Another application of Pareto analysis is in stock control where it may be found that only a few of the goods in stock make up most of the value. In practice, approximately 20% of the total quantity of the stock may account for 80% of its value. The outcome of such analysis is that by concentrating on a small proportion of stock item that jointly accounts 80% of total value, a firm may well be able to control most of the money investment in stock. अगर मम्मा इनको बाहर पड़ा छोड़ जाएगी, because this is having a 80, more than 80% of your same चीज कंपनी में एप्लीकेबल होती है। सेम चीज आपकी सेम चीज कहाँ पर अप्लाई होगी? आपकी सेम चीज कंपनी के अंदर भी अप्लाई होगी। आपकी सेम चीज कहाँ पे अप्लाई होगा? कंपनी के अंदर। कंपनी को भी अभी बहुत सारे टाइप के प्रोडक्ट रहते हैं कंपनी को, 1 2 3 4 5, जिसमें 80% वैल्यू है, 20% प्रोडक्ट है, उस पर आप ध्यान दीजिए। और जिसमें ओनली 20% ऑफ the value है, 80% प्रोडक्ट है, वो अलग ध्यान देना पड़ेगा। सही है सर। तो पीसी सेक, अभी आपका क्या क्या हो गया? पीसी सेक, तीन अपने हो गया। PC sec, P means pricing of the product, customer profitability and stock control, तीन हो गए फ्रेंड्स एप्लीकेशन। ऐसे याद रखने का। बोलो बैलेंस स्कोर कार्ड के 4 perspective, I love customer and finance, I internal control, love learning and growth of employees, customer, customer satisfaction and finance. अगर तीन एक्टिविटी करोगे, तीन पर्सपेक्टिव पे ध्यान दोगे, चौथा हो जाएगा।
सही है, सुनो तो PC सेक। अब आप आ जाइए फ्रेंड्स, PC सेक, ये तीन आपके हो गए। अब आपको बचा A and Q. A mean application in activity based costing, activity based costing. Activity based costing में मैं हमेशा आपको बताता हूँ, 4 friends are going for dinner, चार दोस्त लोग हैं, अगर वो डिनर पे जाते हैं और 4000 का बिल आता है। ये चार फ्रेंड्स हैं जो डिनर करने गए मार्केट में और 4000 का बिल आया। एक जन कितना डिस्ट्रीब्यूट करेगा, एक दिन कितना कंट्रीब्यूट करेगा, 1000 rupees. This is what your traditional method. ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया traditional method. What is traditional method? चार फ्रेंड लोग हैं, वो डिनर करने गए हैं, 1000 रुपीज। एक जन आपको कितना कंट्रीब्यूट करेगा, एक जन आपको कंट्रीब्यूट करेगा 1000 रुपीज। लेकिन होता क्या है, ये 4000 के अंदर आपका 2000 लिक्कर का बिल है और 2000 आपका फूड का बिल है। 4000 का जो टोटल बिल आपका आया, ये आपका टोटल बिल था, उसमें 2000 लिक्कर का बिल है, 2000 फूड का bill. Liquor consumed by 2% and food consumed by 4%। दारू खाली दो लोगों ने पिया है, खाना चार लोगों ने खाया है। Is the allocation of 1000 rupees is correct? आप मुझे बताइए, कमेंट बॉक्स में बताइए कि is the allocation of 1000 rupees is correct? Is the allocation of 1000 rupees, is the allocation of 1000 rupees is correct और not? Answer is no. दो एक्टिविटी हो गई, एक आपका लिक्कर का हो गया, एक आपका फूड हो गया। लिक्कर 1000 रुपीज, जिसने दारू पिया है वो 1000 देगा, जिसने खाना खाया है वो 500 देगा। अगर आप इस तरह से एलोकेट करेंगे आपको प्रॉब्लम होगा नहीं। मैं मेरी क्लास चलाता हूँ, मेरी क्लास में बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं। एक एक्टिविटी है मेरा रेंट का, सबसे हाई कॉस्ट है, बराबर। एक मेरा पीएम सैलरी है, एक मेरा बुक्स है, एक मेरा दिस, एक मेरा दैट। लेकिन रेंट मेरा जो है वो सबसे कॉस्टली है, सबसे ज़्यादा कॉस्टली है। तो मेरे को इस तरह से यूज करना चाहिए मेरे रूम को कि मुझे मिनिमम से मिनिमम कॉस्ट आए। मेरा 80% जो एक्सपेंस है वो 20% एक्टिविटी, 20% एक्टिविटी क्या है, रेंट। रेंट में मेरा कितना जाता है, 80%। अगर मैं उस पर कंट्रोल कर लूँगा तो मेरा काम हो जाए। तो क्या बोल रहा है, In activity based costing it is often the 20% of the organization cost drivers are responsible for 80% of the total cost. मेरा जो रेंट है वही कॉस्ट सबसे हाई है, तो अगर जो खाली टाइम है उसमें बीकॉम का क्लास चला दूं, सीएस का चला दूं, अदर सब्जेक्ट चला दूं, वो मेरे लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा। सही है सुनो, वो मेरे लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा। Understand or not? In an activity based costing, it is often that said that 20% of the organization cost drivers are responsible for 80% of the total cost. By analyzing, monitoring and controlling those cost drivers and cause most cost, a better control and understanding of overhead will be obtained. अब लास्ट आपका आता है friends is a PC sec, PCA sec, ये आपका हो गया प्राइसिंग ऑफ the product, ये customer profitability, stock control, activity based costing and ये पांच एप्लीकेशन, ये पांच आपने लिख ली। विल्फ्रेडो पेरेटो के बारे में लिख दिया, 80-20 रूल, मिलान सिटी, इटली, इतना ब्ला ब्ला ब्ला, 10 मार्क्स आपको पक्के। और हर एग्जाम में, एवरी एग्जाम में अगर आप देखोगे तो पेरेटो से रिलेटेड है तो प्रैक्टिकल है या आपको थ्योरी है। पेरेटो से रिलेटेड या तो आपको ये है या आपको ये, परफेक्टली क्लियर है। लास्ट आपका आता है is a quality, ये आपका आता है क्वालिटी कंट्रोल। आपने देखा होगा क्वालिटी कंट्रोल का मैं आपको एक एग्जांपल दूं। अभी इनकम टैक्स की साइट बनी है, अब इनकम टैक्स में मोदी जी ने क्या ऑब्जर्व किया, मोदी जी ने क्या ऑब्जर्व किया कि भाई ऐसे तो बहुत सारी लोगों की प्रॉब्लम है, कोई बोलता है मेरा ये है, कोई बोलता है मेरा ये है, कोई बोलता है मेरा ये है, लेकिन जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है रिफंड की। 80% लोग बोलते हैं यार गवर्नमेंट के में ना, गवर्नमेंट टैक्स तो ले लेती है, हमारा कलेक्ट तो कर लेती है, लेकिन 80% लोग खाली एक ही प्रॉब्लम बोल रहे हैं। ऐसे तो प्रॉब्लम बहुत है, कोई बोलता है साइट नहीं चलती है, कोई बोलता है फॉर्म्स बराबर नहीं है, कोई बोल रहा है मेरा अपलोड नहीं हो रहा है, लेकिन 80% जो लोग हैं वो बोल रहे हैं कि हमारा जो इनकम टैक्स का रिफंड है, 20% जो प्रॉब्लम है वो 80% लोग बोल रहे हैं कि हमारा इनकम टैक्स का जो रिफंड है वो हमको नहीं मिलता टाइम से। मोदी जी ने वो ऑब्जर्व किया। अब अगर आपने देखा होगा लेटेस्ट में आपने देखा होगा, ऐसे तो 5 तरह की प्रॉब्लम है, लेकिन क्वालिटी की क्या प्रॉब्लम है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम 80% लोग क्या बोलते हैं कि सर 20% हमको क्या कि हमको इनकम टैक्स का रिफंड टाइम से नहीं मिलता। मोदी जी ने क्या किया कि इधर आप इनकम टैक्स का रिटर्न फाइल करो और इधर आपका टैक्स भी क्रेडिट, वो रिफंड आपका क्रेडिट हो जाएगा। आप मुझे बताइए, क्वालिटी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम था। मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये आता है, मैं इतना बच्चों को समझाता हूँ फिर भी बच्चे बोलते नहीं सर आपने थ्योरी कवर नहीं किया है। 80% स्टूडेंट बोले सर आपने थ्योरी नहीं किया, थ्योरी। अरे भाई आज you are going to be chartered accountant, थोड़ा तो आप खुद से भी, मैं बोले नहीं 80%। तो अगर मैंने ये थ्योरी अब रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया, मेरा हो गया खत्म प्रॉब्लम। 80% मेरा जो प्रॉब्लम है वो ओनली एक टाइप है is what, तो क्वालिटी पे ध्यान दूंगा तो हो जाएगा। तो क्या बोल रहा है, Pareto analysis seeks to discover from an analysis of the defect reporter or customer complaint which vital few cause are responsible for the most reported problem. Often 80% of the reported problem can be usually be traced by 20% of the various understanding cause. By concentrating one's effort on rectifying the vital 20% have greatest immediate impact on the product. जैसे ही मैंने ये थ्योरी मेरा रिकॉर्ड करना स्टार्ट किया, मेरा प्रोडक्ट में भारी तेजी आ गई। सब लोग बोल रहे हैं कभी आएगा, मई 23 का कब आएगा, क्रैश कोर्स कब आएगा, और दानी सर तो अभी थ्योरी भी ले रहे हैं, दानी सर इन थ्योरी भी ले रहे हैं। Okay, the Pareto analysis indicates how frequently each type of failure defect occurs. The purpose of analyzing the direct management attention to the area where the best returns can be achieved by solving the most of the qualitative problem, perhaps just with a single action. एक मैंने एक्शन लिया, क्या एक्शन लिया कि भाई मैं थ्योरी रिकॉर्ड करके आपको दे दूंगा, मेरी एकदम बढ़ गई प्रॉफिट, एकदम डिमांड बढ़ गई कॉस्टिंग के लेक्चर की। एक मोदी जी ने सॉल्व किया problem. What is the problem solving? क्या किया, रिफंड टाइम पे इनकम टैक्स के रिटर्न्स बढ़ गई, फाइल होना कर दिया। ओके, अब मैं आपको लेके चलता हूं इसके, तो आपको पीसी सेक याद रहेगा, बोलो एक बार, PC sec, product, pricing of the product, बोलो पहला pricing of the product, P for pricing of the product, customer profitability, notes आप जरूर ले लेना friends. Okay, then stock control, activity based costing and quality control. अब आप आ जाइए फ्रेंड्स, मेरा एक एग्जाम्पल है डीकेसी प्लस बुक से मैंने लिया है, this is your DKC.
31 दिसंबर से रिलेटेड आपको इंफॉर्मेशन दे रखा है। Okay, prepare a Pareto product contribution chart and comment on the result. कितने प्रोडक्ट हैं friend? A, B, C, D and E, पांच तरह के प्रोडक्ट हैं, उनका आपको कंट्रीब्यूशन दे रखा है, बराबर। और आपको क्या करना है, prepare a Pareto product contribution chart and comment on the result. A का कंट्रीब्यूशन है 500, बी का कंट्रीब्यूशन है 200, सी का कंट्रीब्यूशन है 1500, then D का है 75 और एफ और ई का है 100 और एफ का है 125। पहले आप इनको रैंक दे दीजिए, right. Rearrange the product in descending order of contribution and find out the cumulative contribution percentage. देखो सबसे पहले हमारा क्या हो जाएगा, सबसे ज़्यादा ये दे रहा है अपने को सी, दूसरा हमें कौन दे रहा है ए, तीसरा हमें कौन दे रहा है 200, चौथा हमें ये दे रहा है कंट्रीब्यूशन, पांचवा और छठा। तो इनको रीअरेंज कर लो। सबसे पहले नोट मैंने सॉल्यूशन में लिखा है 4.13 पे सॉल्यूशन है मेरा, 4.13 पे आप जरा देख लेना, 4.13 पे आपका ये क्वेश्चन नंबर 1 दे रखा है। This is your question number 1, page number 4.13। देखो जरा, rearrange the product in descending order of contribution and find out the cumulative contribution percentage. Okay, अब देखो कैसे करेंगे फ्रेंड्स। सबसे पहले आप ले लीजिए products, then contribution, products then contribution, then cumulative contribution, cumulative contribution percentage, products. Okay, इनको कैसे अरेंज करना है, rearrange the product in descending order of contribution. Mean सबसे ज़्यादा जिसमें अपने को कंट्रीब्यूशन आ रहा है उसके हिसाब से सबसे ज़्यादा हमको किस में आ रहा है फ्रेंड्स, सी। कितना कंट्रीब्यूशन है 1500। उसके बाद हमको आ रहा है ए, 500। C, C के बाद ए, ए के बाद बी, बी, ओके, सी हो गया, सी के बाद ए हो गया, ए के बाद बी हो गया, बी के बाद आपका आएगा फ्रेंड्स एफ। डिसेंडिंग ऑर्डर में आप ले लीजिए, जिसमें ज़्यादा है प्रॉफिट पहले उसको ले लीजिए, राइट। एफ आ गया, उसके बाद ई, ई एंड उसके बाद D। It means 1500 total plus 500 plus 200 plus 125 plus 100 plus 75 is 2500. Okay, now you take cumulative 1500 plus 500 2000 plus 200 2200 23 25 24 25 and 2500. 2500. इसको cumulative percentage, it means 1500 divided by 2500, this comes to 60%, this comes to 60%. 2000 divided by 2500, this comes to 80%. Then 2200 divided by 1500 is 88%. And then 2325 divided by 2500, 2325 divided by 2500, 93%. 245 divided by 2500, 2425 divided by 2500, 97%, and 2500 divided by 2000, 500 is 100%। सही है। पहले हम लोगों ने इसको क्या कर लिया फ्रेंड्स, अरेंज कर लिया, राइट। वापस से I read the question, okay, आप जरा ध्यान दीजिए। The following data of manufacture and sale, the following data of manufacture and sale is obtained from Veer Limited for 12 months ending 31st December. कौन कौन सा है प्रोडक्ट है A B C D E and F and total and contribution अपने को दे रखा है ए का 500, बी का 200, सी का 1500, डी का 75, ई का 100 एंड एफ का 125। तो total is 2500। Prepare a Pareto product contribution chart and comment on the result. क्या पूछा जा रहा है? Prepare a Pareto product contribution chart and comment on the result. सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया, note, rearrange the product in descending order. It means जिसमें सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन आ रहा है, पहले हमने सी को ले लिया सबसे ज़्यादा, उसके बाद सबसे ज़्यादा आ रहा है 500, उसके बाद सबसे ज़्यादा आ रहा है 200, उसके बाद 125, उसके बाद 100 एंड उसके बाद 75, टोटल 2500। क्यूमुलेटिव आपका जो कंट्रीब्यूशन है, क्यूमुलेटिव आपका कंट्रीब्यूशन है पहले 1500, 1500 प्लस 500 2000 प्लस 200 2200, 2325, 2425 एंड 2000। अब 1500 डिवाइडेड बाई 2500 60%, 2000 2500 80%, 2200 88%, then 93%, then 97% and then 100%। अब आप जरा कमेंट्स पे देख लीजिए क्या अपने को बोल रहे हैं। On analyzing it is found that 80% of the total contribution is learned by two products C and A. ये आपका जो 80% जो अपने को कंट्रीब्यूशन है प्रोडक्ट, पहला PC set, P for pricing of the product, right. On analyzing it is found that 80% of the total contribution earned by two products C and A. C and A मिला के हमको क्या देता है 80%। These products should be carefully monitored and nurtured through careful attention to branding and promotion. The other, it should be investigated to see whether their contribution can be improved through increased price, reduced cost, sales value, etc. इन तीन पे हम लोग ये बाकी के चार प्रोडक्ट हम लोग लोअर मैनेजमेंट को दे सकते हैं और ये दो प्रोडक्ट कंपनी को टॉप मैनेजमेंट को ध्यान में रखना।
इसके बाद मैं आपको एक ICI का जो मॉड्यूल का एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जिसमें आपका कंट्रीब्यूशन भी है, सेल्स भी है, चार्ट भी है, एवरीथिंग is there. लेकिन आप यहाँ तक मुझे बताइए कि यहाँ तक आपको क्लियर हुआ कि नहीं। PC सेक मीन्स आपका विलफ्रेडो आपका Pareto was Italian economist, right. उन्होंने एक ऑब्जर्व किया था कि 80% of the wealth is hold by 20% of the people, तो 20-80 का उन्होंने ये देखा, ठीक है। वही चीज़ हमने अप्लाई करके देखी, application PC sec, P for pricing of the product, C for customer profitability, PC sec, S means stock control, E means activity based costing and Q means quality control. आप एग्जाम्पल्स दे दीजिए, ये मैंने फनी आइलैंड, आप अगर इसको रियल लाइफ में भी देखेंगे, क्योंकि फॉरेनर लोग क्या करते हैं फ्रेंड्स, जो भी ऑब्जर्व करते हैं उनको लिखते हैं, इंडियन लोग नहीं लिखते हैं करके ना, that's it, okay. अब नेक्स्ट मैं लेक्चर में आपको मॉड्यूल वाला सब भी करा देता हूँ, ओके, thank you.